सुप्रभात, आदाब, नमस्कार। आप देख रहे हैं satyam news web TV और उत्तर प्रदेश के भदोही जिले की इस वक्त की बड़ी खबर को लेकर आपके साथ मैं हूं नसीर कुरैशी। आइए इस बड़ी खबर से करते हैं आज की फटाफट खबरों की शुरुआत। पंचायत चुनाव से जुड़ी एक और बड़ी खबर भदोही जिले से है। पक्की खबर यह है कि बाहुबली ब्रजेश सिंह ने जिला पंचायत चुनाव में दस्तक दे दी है। उनके बेटे सिद्धार्थ सिंह ने बीजेपी से चुनाव लड़ने के लिए टिकट की मांग करते हुए पार्टी कार्यालय में आवेदन कर दिया है, जिससे भदोही जिले की चुनावी सरगर्मी काफी तेज हो गई है। माना जा रहा है कि ब्रजेश सिंह की निगाह भदोही जिला पंचायत अध्यक्ष पद पर है। बाहुबली ब्रजेश के बेटे के आवेदन पर जिले के चुनावी सियासत की सरगर्मी तेज हो गई है। आपको बता दें कि भदोही जिला पंचायत पर अधिकतर ज्ञानपुर के बाहुबली विधायक विजय मिश्रा का कब्जा रहा है। निवर्तमान अध्यक्ष काजल यादव भी उन्हीं की खेमे की थी। बहरहाल देखना यह होगा कि भारतीय जनता पार्टी टिकट किसको देगी, लेकिन ब्रजेश सिंह के आवेदन से एक बार फिर भदोही जिले की सियासी सरगर्मी तेज हो गई है। सूत्रों की माने तो भदोही से भारतीय जनता पार्टी के सदर विधायक रविंद्रनाथ त्रिपाठी की भी जिला पंचायत चुनाव में काफ़ी रुचि है। उनके भाई अनिरुद्ध तिवारी और बहू दिव्या तिवारी अलग अलग सीटों से बीजेपी से चुनाव लड़ना चाहते हैं और इन्होंने भी पार्टी कार्यालय में आवेदन रखा है। भ्रष्टाचार पर अंकुश लगाने में सोशल मीडिया बेहद कारगर साबित हो रहा है। अगर आप थोड़ा सा जागरूक व हिम्मती हैं तो आपका हक कोई नहीं छीन सकता। ऐसा ही कुछ मामला औराई विकास खंड के ग्राम सभा हरिहरपुर उर्फ सुकुलपुर से सामने आया है, जहां ग्राम सभा के महिला कोटेदार के पति अपने कालीन कारखाने से राशन का वितरण करते हैं। शनिवार की सुबह राशन वितरण हो रहा था। आरोप है कि प्रति यूनिट में एक किलो अनाज कोटेदार का पति कम दे रहा था। तभी वहां मौजूद सुनील कुमार बिंद नामक कार्ड धारक ने कोटेदार के करतूत का वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया। सुनील कुमार बिंद का आरोप है कि कोटेदार का पति लंबे समय से कार्ड धारकों को राशन कम दे रहा था। यह सब विभागीय अधिकारियों की मिलीभगत से गरीबों का राशन डकारा जा रहा था।
भदोही जिले में स्वास्थ्य महकमे की बड़ी लापरवाही सामने आई है। आपको बता दें कि महामारी से बचाव के लिए वैक्सीन के आने की उम्मीद के साथ ही साथ यह भरोसा भी पूरी तरह मानव सभ्यता के मन में पैदा हो गया है कि आखिरकार जीत हमारी ही होगी, वायरस की नहीं। लेकिन अब भदोही जिले में स्वास्थ्य विभाग की यह लापरवाही देखिए। यह नज़ारा है सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र औराई का, जहां वैक्सीन टीका केंद्र बनाया गया था, जहां लोगों को टीकाकरण किया गया। अब स्वास्थ्य महकमे की यह लापरवाही देखिए, जो संक्रमण खत्म करने में स्वास्थ्य महकमा अड़चने डालता प्रतीत हो रहा है। सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र के जिम्मेदारों द्वारा टीकाकरण के दौरान निकलने वाले चिकित्सकीय कचरे को खुलेआम मैदान में फेंक दिया गया है। हालांकि इस बात की जैसे ही जानकारी आसपास के लोगों को हुई, लोगों ने तस्वीर को अपने मोबाइल में कैद करना शुरू कर दिया। तभी आनन फानन में स्वास्थ्य विभाग के लोगों ने टीकाकरण के दौरान निकले वेस्ट को आग के हवाले कर दिया। लंबे समय से भदोही शहर के Indira mill overbridge service lane को लेकर दर्द झेल रहे भदोही वासियों को सांसद डॉक्टर रमेश चंद बिंद बड़ी सौगात देंगे। आपको बता दें कि इंदिरा मिल सर्विस लेन की दोनों तरफ की सड़कें काफ़ी समय से गड्ढे में तब्दील थी। सांसद के प्रयास से अब इसका दिन बहुरने वाला है। शनिवार को सर्विस लेन के सुंदरीकरण व चौड़ीकरण का शिलापट लगाया गया है। संभावना व्यक्त की जा रही है कि सांसद डॉक्टर रमेश बिंद आज रविवार या फिर सोमवार को इसका शिलान्यास कर सकते हैं। हालांकि शिलापट पर शिलान्यास का दिनांक आज 14 मार्च अंकित है, जिसकी तैयारी भी पूर्ण कर ली गई है। शिलान्यास के मौके पर युवा नेता ठाकुर डीएम सिंह गहरवार, भाजपा नेता राकेश उर्फ पप्पू तिवारी, समाजसेवी विमलधर दुबे आदि मौजूद रहेंगे। गोपीगंज कोतवाली इलाके के भाव सिंहपुर डुहिया गांव के समीप नहर में यदुनाथ यादव उर्फ जग्गू नामक एक दिव्यांग का शव पाया गया है। शव पाए जाने से इलाके में सनसनी फैल गई है। शव को लेकर तरह तरह की चर्चा व्याप्त है। कुछ लोगों का कहना है कि उसकी दिमागी हालत ठीक नहीं थी। सूचना पर पहुंची गोपीगंज पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। साथ ही तमाम पहलुओं पर जांच पड़ताल में गोपीगंज पुलिस जुट गई है।
जिसके कंधे पर भ्रष्टाचार, धोखाधड़ी, 420 जैसे मामले को निपटाने और उसके गुनाहगारों को दबोचने की जिम्मेदारी हो, अगर कोई ऐसे जिम्मेदारों के साथ ही धोखाधड़ी व भ्रष्टाचार कर बैठे तो आप इसे क्या कहेंगे? जी हां, ऐसा ही कुछ मामला सामने आया है सुरियावां थाने से, जहां थाने में चार मंजिला भवन के निर्माण में ठेकेदार द्वारा पुराना व दोयम किस्म के ईंट का प्रयोग करने पर एसपी ने जमकर फटकार लगाई है। आपको बता दें कि शनिवार को थाना दिवस के मौके पर एसपी रामबदन सिंह सुरियावां थाने पर फरियादियों की फरियाद सुनने पहुंचे थे। फरियाद सुनने के बाद वह सीधे थाना परिसर में बन रहे चार मंजिला निर्माणाधीन भवन के पास पहुंचे, जहां घटिया और पुरानी ईंट से निर्माण कार्य हो रहा था। थाने में इस तरह का भ्रष्टाचार देखते ही एसपी ने तुरंत काम रुकवा दिया और ठेकेदार को जमकर फटकार लगाई। एसपी के स्थलीय निरीक्षण में 40 कमरों के निर्माणाधीन इस चार मंजिला भवन में काफ़ी खामियां मिली हैं। एसपी ने चेतावनी दिया है कि अगर इस भवन निर्माण में घटिया व मानक को दरकिनार कर काम किया गया तो जिम्मेदारों पर कार्रवाई होना तय है। मानिंदों व ग्रामीणों की शिकायत को तुरंत संज्ञान में लेते हुए औराई विधायक दीनानाथ भास्कर ने आनन फानन में ज्ञानपुर हॉस्टल चौराहा पहुंचे और ज्ञानपुर के हॉस्टल चौराहे का नामकरण करते हुए कहा कि अब इस चौराहे का नाम शहीद सुलभ उपाध्याय के नाम से लिया जाए। विधायक ने शहीद सुलभ उपाध्याय के नाम से बोर्ड भी लगवा दिया है और शहीद सुलभ चौराहे पर ध्वजारोहण किया है। उन्होंने कहा कि बैराखास में शहीद सुलभ उपाध्याय के नाम से पार्क बनवाया गया है, जिसमें अब सोलर लाइट लगवाने के साथ ही साथ इंटरलॉकिंग का कार्य शीघ्र ही खंड विकास कार्यालय औराई द्वारा कराया जाएगा। साथ ही उन्होंने ज्ञानपुर शहीद सुलभ उपाध्याय चौराहे पर 30 फीट ऊंची सोलर लाइट लगवाने की बात कही है। इसी तरह विधायक ने कहा कि निजी धन से शहीद सुलभ उपाध्याय की 5 फीट ऊंची प्रतिमा चौराहे पर स्थापित की जाएगी। इस दौरान शहीद सुलभ उपाध्याय के पिता अशोक उपाध्याय, चेयरमैन हीरालाल मौर्य, गोपाल उपाध्याय सहित बड़ी संख्या में लोग मौजूद रहे। शुक्रवार की रात गोपीगंज इलाके के जोगिनका के सार्वजनिक रास्ते पर दीवार उठाकर अतिक्रमण कर लिया गया था। शनिवार की सुबह थाना दिवस पर इसकी शिकायत पहुंची तो उप जिलाधिकारी चंद्रशेखर ने रास्ते के मामले को गंभीरता से लेते हुए जेई आबिद खान व लेखपाल अमरेश पांडे, रमाशंकर लाल को मौके पर भेजकर नापी कराया। नापी में सार्वजनिक रास्ते पर दीवार उठाकर अतिक्रमण करना पाया गया।
जहां तत्काल उस दीवार को नगर पालिका कर्मचारियों के सहयोग व पुलिस बल की मौजूदगी में गिरवा दिया गया और किए गए अतिक्रमण को हटवाया गया। इस मौके पर बड़ी संख्या में लोग मौजूद रहे। सार्वजनिक रास्ते पर किए गए अतिक्रमण को लेकर एसडीएम काफी गंभीर नजर आए और नाप जोख करवाने के बाद यह कार्रवाई की गई है। जरा संभल कर और सावधानी के साथ इस पुलिया को पार करिए, कहीं ऐसा न हो कि आपकी लापरवाही आपको किसी बड़ी दुर्घटना का शिकार बना दे। जी हां, शेरपुर गांव के समीप कुड़वा गांव में यह रेलिंग विहीन पुलिया हमेशा दुर्घटना को दावत देती रहती है, लेकिन नौकरशाहों को इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। भदोही व प्रयागराज को जोड़ने वाला यह मुख्य मार्ग है, जिस पर प्रतिदिन हजारों लोगों का आवागमन होता है। इसी पुलिया से दुर्गागंज से वारी होते हुए फूलपुर प्रयागराज तक लोग जाते हैं, लेकिन आज तक इस पुलिया पर रेलिंग नहीं लगवाई गई। लोगों का कहना है कि इस पुलिया पर कई बार दुर्घटना भी हो चुकी है। इसके बावजूद भी पुलिया पर रेलिंग नहीं बनवाए जाने से राहगीरों व वाहन चालकों की जान जोखिम में डालकर आवागमन करना पड़ रहा है। ग्रामीणों का कहना है कि सबसे ज़्यादा दिक्कत रात में होती है। अनजान लोग अपने वाहन को लेकर सीधा नहर में गिर जाते हैं। इसके बावजूद जिला प्रशासन की उदासीनता से नागरिकों में काफ़ी रोष व्याप्त है। जिला विकास समन्वय एवं निगरानी समिति दिशा की बैठक कल शनिवार को कलेक्ट्रेट में सांसद डॉक्टर रमेश चंद बिंद की अध्यक्षता में संपन्न हुई है। सांसद ने बैठक में अधिकारियों को जरूरी दिशा निर्देश भी दिया है। इस दौरान सांसद ने कलेक्ट्रेट सभागार में ईमानदारी से कार्य करने की पाठशाला भी चलाई। बैठक में भदोही विधायक रविंद्रनाथ त्रिपाठी, पुलिस अधीक्षक रामबदन सिंह, सीडीओ भानु प्रताप सहित विभिन्न विभागों के अधिकारी व कर्मचारी मौजूद रहे। इस दौरान सांसद ने बैठक में अधिशासी अभियंता लोक निर्माण विभाग को चेताया कि जिले की खराब सड़कों की मरम्मत व नई सड़कों का निर्माण कार्य जल्द से जल्द पूरा करें। इसी तरह सांसद ने अधिशासी अभियंता विद्युत विभाग से कहा कि जर्जर विद्युत तार व जले हुए ट्रांसफार्मर को 24 घंटे के भीतर बदलवाया जाए। अगर जले ट्रांसफार्मर को 24 घंटे के बाद भी ना बदलने की शिकायत मुझ तक पहुंची तो खैर नहीं है। सांसद डॉक्टर रमेश चंद बिंद ने कहा कि केंद्र व प्रदेश सरकार तमाम जनकल्याणकारी योजनाएं जनता के लिए चला रही है। ऐसे में अधिकारी पात्र लाभार्थियों को सरकार की योजनाओं का लाभ दिलाएं। सांसद ने कहा कि फरियादियों की समस्याओं को सुनने के बाद जल्द से जल्द निस्तारण करें।
जमीनी विवाद को लेकर हुए दो पक्षों में मारपीट के बाद एक पक्ष ने दूसरे पक्ष के मढ़े को आग के हवाले कर दिया। सूचना पर कोइरौना पुलिस पहुंचकर जांच पड़ताल की। मामला भदोही जिले के विकास खंड डीक के इनार गांव का है, जहां बिहारी यादव व मनीष सिंह के बीच काफी समय से जमीन को लेकर विवाद चला आ रहा है। शनिवार की दोपहर किसी बात को लेकर दोनों पक्षों के परिवार वालों के बीच मारपीट शुरू हो गई। तभी एक पक्ष ने दूसरे पक्ष के मढ़े में आग लगा दी। देखते ही देखते मढ़े में रखा अनाज सहित गृहस्थी का सामान जलकर राख हो गया। मौके पर भारी संख्या में ग्रामीणों की भीड़ जमा हो गई। सूचना पर पहुंची कोइरौना पुलिस मामले से अवगत होते हुए कार्रवाई में जुट गई। कल शनिवार को भदोही जिले में थाना कोतवालियों पर समाधान दिवस आयोजित किया गया था, जहां भदोही व सुरियावा थाने पर पहुंचकर खुद एसपी ने फरियाद सुनी और तत्काल ही उनकी समस्याओं का निस्तारण करने के लिए थाना प्रभारियों को आवश्यक दिशा निर्देश दिए। सुरियावा थाने पर आयोजित समाधान दिवस में कुल तीन मामले सामने आए। इन सभी मामलों का मौके पर ही एसपी ने निस्तारण करा दिया। इसी तरह दुर्गागंज थाने पर पांच मामले आए, जहां दो मामलों का निस्तारण कराया गया। गोपीगंज कोतवाली में सात मामले आए, यहां मात्र एक मामले का ही मौके पर निस्तारण हो सका। इसी तरह जिले के अलग अलग थाना व कोतवालियों में समाधान दिवस आयोजित किया गया था। सुरियावा थाने पर पुलिस अधीक्षक रामबदन सिंह ने कहा कि आए हुए मामलों का समयबद्ध तरीके से गुणवत्तापूर्ण निस्तारण करें। दुर्गागंज थाना क्षेत्र के कुंडवा गांव के एक वृद्ध को दो दबंगों ने मारपीट कर घायल कर दिया। वृद्ध ने पुलिस के पास पहुंचकर दबंगों पर कार्रवाई की मांग करते हुए न्याय की गुहार लगाई है। उमाशंकर विश्वकर्मा नामक वृद्ध ने पुलिस को बताया कि प्रधानमंत्री आवास निर्माण के लिए उसे धन मिला है। इसी धन से वह आवास का निर्माण कराने के लिए नींव की खुदाई करा रहा था। तभी गांव के दो दबंग उसके पास पहुंचे और निर्माण कार्य को रोकने की बात करते हुए उसे मारने पीटने लगे। किसी तरह अपनी जान बचाकर वह दुर्गागंज थाने पहुंचा। पुलिस से शिकायत करते हुए उमाशंकर ने दबंगों पर कार्रवाई की मांग की है। आप सभी दर्शक परिवारों से अपील, अपने आसपास होने वाली खबरों को अवश्य बताएं। इसके लिए लगातार Satyam news web TV number flash कर रहा है। आइए अब जानते हैं आज क्या है ज्ञानी पंडित जी में। आज 14 मार्च 2018 को महान वैज्ञानिक स्टीफन हॉकिंग का छिहत्तर साल की उम्र में निधन हो गया था। इसी के साथ अब नसीर कुरैशी को दीजिए इजाजत। कल फिर होगी कुछ अहम खबरों के साथ मुलाकात। नमस्कार, आदाब।